Hello guys, welcome back to my new videos में बात करने वाले हैं हम NIFTY 50 के बारे में कि कल की आपकी किस तरह की प्लानिंग रहनी चाहिए सो that आप मार्केट से पैसा बना पाओ। सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि मार्केट अभी भी रेंज में चल रहा है, मार्केट वापस से पुल बैक लेके अपनी रेंज में घुस चुका है और यही कहीं ना कहीं हमें काफ़ी ज़्यादा दिक्कत दे रहा है। जिन लोगों को लॉस हो रहे हैं ना, वो एक चीज़ पर बस कंट्रोल करें कि ट्रेड कम लें। अगर उनका कोई व्यू है ट्रेड का, ट्रेड लो, लेकिन अगर लॉस हो जाता है तो वहाँ पर रुक जाओ। ऐसा नहीं है कि आप दिन में पचास साठ ट्रेड किए जा रहे हो, बीस तीस ट्रेड कर रहे हो, लॉस पे लॉस ले जा रहे हो। आज हमने अपने मेंबर्स को क्या ट्रेड दिए थे, कहाँ पर पैसा बना, टेलीग्राम पर हमने क्या बताया था, पहले वो देख लेते हैं। देन हम बात करेंगे कि कल का हमारा क्या व्यू रहना चाहिए NIFTY 50 के अंदर। तो ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप है, आप जाके इसको ज्वाइन कर लीजिए। वन पॉइंट सिक्स के सब्सक्राइबर है निफ-, bank nifty का, फिन निफ्टी का ऑलरेडी वीडियो यहाँ पे डाल दिया मैंने चैनल पे, तो उसको भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। प्रॉफिट की बात कर लेते हैं, आजकल कम प्रॉफिट हो रहे हैं क्योंकि ज़्यादा मेंबर्स एक्टिव नहीं हो रहे हैं, बिकॉज मार्केट थोड़ा सा डरा रहा है सबको। One nine seven two three two four zero, ग्यारह हज़ार छः सौ, दो हज़ार दो सौ, तेरह सौ, बत्तीस सौ, दो हज़ार तीन सौ। फिर निफ्टी का हमारा ट्रेड जो वन इस टू वन का हमें टारगेट दिया आज के दिन। bank nifty का हमारा ट्रेड जिसने ऑलमोस्ट फोर्टी फाइव पॉइंट दिए आज के दिन। उसके बाद चार हज़ार दो सौ चालीस का फिर निफ्टी में प्रॉफिट, उसके बाद कुछ भी नहीं। बस इतना ही था आज का प्लान, आज का गेम, यानी कि आज जो पैसा बना। अब बात करें bank nifty में, आप लोग को मैंने आ, एक ट्रेड दिया था forty six thousand four thirty के नीचे, यानी कि फोर्टी सिक्स थाउजेंड चार सौ तीस का जब लेवल निकलेगा तब आप पुट साइड में जा सकते थे। वहाँ पर आपको हंड्रेड पॉइंट का सीधा वन डायरेक्शन मूव मिला और आप अगर अपना स्टॉप लॉस लेके काम करते तो आपको डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट का मूव मिलता। आप जाके एक बार चेकआउट ज़रूर कर लेना। अब बात कर लेते हैं अपने आ, निफ्टी के बारे में कि निफ्टी में मुझे क्या दिख रहा है। तो चलिए सबसे पहले इस ट्रेंड लाइन को यहाँ से हटा के इधर ले आते हैं क्योंकि वहाँ का काम हो चुका है ख़त्म, और इस ट्रेंड लाइन को यहाँ पर डाल देते हैं क्योंकि मुझे एक सपोर्ट नज़र आ रहा है जो मार्केट ने लिया है। ठीक है, एक और ट्रेंड लाइन की मेरे को ज़रूरत लगेगी। क्यों? क्योंकि मुझे ऊपर से भी एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है जो कि है ये वाला एरिया, और हमारा मार्केट कुछ ऐसा हमें देखने को मिल रहा है। अब इम्पॉर्टेंट क्या है कल के लिए? देखो मार्केट ने रिवर्सल लिया है, बहुत ही बढ़िया बात है, लेकिन दिक्कत ये कि मार्केट बस रेंज में है अभी। इस रेंज का जब तक ब्रेकआउट नहीं आएगा ना तब तक हमें बढ़िया टारगेट देखने को नहीं मिलेंगे। तो हम कल की प्लानिंग किस तरीके से कर सकते हैं वो मैं यहाँ पर आप लोगों को बता देता हूँ, सो that आप उसी तरीके का प्लान करके मार्केट से अगर उस डायरेक्शन में मूव करे तो आपका पैसा बन जाए। ठीक है, देखो मार्केट ने कल भी ट्राई किया था लोज निकालने का, लेकिन यहाँ पर सेलर्स इतने ज़्यादा नहीं हैं जो यहाँ पे मार्केट को घसीट के नीचे ला पाएँ, ठीक है। सेम चीज़ हमने आज भी देखी, देखो यहाँ से वापस बायर्स आए लेके गए, यहाँ पर देखो वापस से बायर्स ऊपर लेके गए, तो वीकनेस सेलर्स में ज़्यादा नज़र आ रही है, यानी कि यहाँ पर सेलर्स इंटरेस्टेड ही नहीं है मार्केट को गिराने के लिए, या फिर वो किसी एक पॉइंट का वेट कर रहे हैं जब वो बहुत सारे कॉल बायर्स को फंसा के नीचे लाएंगे। ये दो कंडीशन हो सकती हैं। अब यहाँ पर हमें बार-बार एक सपोर्ट देखने को मिल रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं, और यहाँ पर हमको बार-बार एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है पिछले तीन दिन में। तो हमारी प्लानिंग इसी के बेस पर रहेगी। क्यों? क्योंकि बड़ा कुछ हमें देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये जो हमारा रिसेंट स्विंग लो है ना, इसके नीचे ये लेवल है क्या, बाईस हज़ार एक सौ चालीस का। हम इसके नीचे ही प्लान करेंगे पुट साइड में, तब तक हम प्लान नहीं करेंगे। अगर ये लेवल निकालता है बाईस हज़ार एक सौ चालीस का, तो अपने टारगेट क्या होंगे? तो हमारे टारगेट होंगे ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बाईस हज़ार पचास तक के। कहाँ से? बाईस हज़ार एक सौ चालीस से बाईस, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट मुझे सौ पॉइंट यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। हम इस वाले एरिया तक आ सकते हैं, किधर? पुट साइड में, ठीक है। उसके बाद अगर हम और नीचे जाते हैं फिर हमारा बाईस हज़ार एक अल्टीमेट राउंड लेवल सपोर्ट है, तो हम मुझे लगता है कि यहाँ पर हमें बढ़िया सपोर्ट मिल जाएगा। लेकिन अगर बड़ा फ्री फॉल हुआ तो फिर हम सीधा बाई इक्कीस हज़ार नौ सौ तक आ सकते हैं। दिस इज़ द लेवल, ये वाला एरिया जहाँ से हमको एक शार्प बाउंस देखने को मिला था, इस एरिया में हम आ सकते हैं, ठीक है। तो हमें बाईस से एक सौ चालीस के नीचे प्लान करना है। आई होप आप समझ गए हो। अब बात कर लें कॉल साइड के लिए, क्योंकि मार्केट में जो एंडिंग हुई है मार्केट वो काफ़ी बढ़िया हुई है। तो हमें क्या प्लान करना है, जो हमारा रिसेंट हाई है यानी कि ये वाला लेवल, और ये लेवल हमारा ऑलमोस्ट निकल के आ रहा है बाईस हज़ार दो सौ तीस के आसपास, ठीक है। और बाईस हज़ार दो सौ बीस, दो सौ तीस, आप एक बार ज़रूर इसको एग्जैक्ट देखें। इसके ऊपर एक कैंडल क्लोजिंग आए, एक पुल बैक चाहिए हमको, उसके बाद हम प्लान करेंगे अपसाइड का। बाईस हज़ार दो सौ बीस का लेवल है, आप देख सकते हैं क्लियर कट। तो किस तरीके की हमारी कॉल साइड में प्लानिंग है, एक बार स्क्रीनशॉट लेके समझा देता हूँ आप लोगों को, सो that आप कंफ्यूज ना हो। देखिए मार्केट हमारा इस रेंज में ओपन हो, ये वाला जो हमारा लेवल है ये इसके ऊपर हमारा मार्केट निकले, एक पुल बैक लेके जैसे ही अपना ये पुल बैक का हाई निकालेगा, हम इधर कॉल साइड के लिए एंट्री कर लेंगे, ठीक है। अब इम्पोर्टेंट है कि हमें टारगेट क्या मिल सकते हैं। हमें बाईस हज़ार दो सौ अस्सी तीन सौ तक के यहाँ पर टारगेट देखने को मिल सकते हैं, यानी कि नीचे भी सौ पॉइंट मिल सकते हैं, ऊपर भी सौ पॉइंट आराम से मिल सकते हैं हमें NIFTY 50 के अंदर। इतना ही प्लान करेंगे फिलहाल, बाकी जो भी होगा वो मैं आप लोगों को टेलीग्राम के ऊपर बताऊंगा। बट इसके लिए इतना ही है, हमारा एक पुट साइड में ट्रेड प्लान है कि कब करना है, एक कॉल साइड में ट्रेड प्लान है कि कब करना है, तो उसके अकॉर्डिंग आप प्लान कर लेना। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करो, कमेंट सेक्शन में कुछ पूछना है तो मेरे से पूछ सकते हो, मैं उसका आंसर आपको करके दे दूंगा। Thank you so much, मिलते हैं कल सुबह आपको प्री मार्केट वीडियो के साथ।